Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए बहुत ही बड़ा, बहुत ही अमेजिंग Geometry box का कलेक्शन लेके आया हूं। गाइस आप देख सकते हैं मेरे सामने बहुत सारे geometry box रखे हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेस जर्नी वाला geometry box है, Dorem0n वाले हैं, Spiderman वाला है, यहाँ पे फ्रोजन वाला है। ये देखो कितना बड़ा geometry box वाला है। और यहाँ पर एक बस शेप में है, ये भी आप देख सकते हैं बस शेप में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Avengers वाला है, यहाँ पे स्पंज बॉब स्क्वायर पैंट्स वाला है, देखो आयरन मैन है, यहाँ पर कार शेप में और यहाँ पे यूनिकॉर्न शेप में है। गाइज आप देख सकते हैं इतने सारे डिफरेंट टाइप के geometry box मेरे सामने रखे हुए हैं। सो गाइज बहुत ही मजेदार वीडियो होने वाला है क्योंकि मैं आपको सबकी अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, ऐसी वीडियो और भी देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना। और बहुत सारी मजेदार वीडियो मैंने बना भी रखी है तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। सो गाइज सबसे पहले आज मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए गाइज हमारे पास है कुछ इस तरह का बहुत ही अमेजिंग डिजाइन वाला geometry box, जो कि देखने में कार लगता है। ये देखो, अगर आप इसको देखेंगे तो ऐसा लगेगा ये कोई सुपर कार है, बट एक्चुअल में एक मेटलिक geometry box है। देखो प्लास्टिक नहीं है गाइस, ये मेटल है। आप देख सकते हैं इसका डिजाइन वगैरह, यहाँ पे स्पोर्ट्स वगैरह लिखा है, आप देख सकते हैं व्हील्स भी बने हुए हैं, बट गाइस geometry box है और आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट इसका डिजाइन। वाओ। और गाइस अब मैं इसको ओपन करता हूं, ये देखिए गाइस बहुत ही ज्यादा इसके अंदर स्पेस है, जो कि आप देख सकते हैं। दो कंपार्टमेंट यहां पर बने हुए हैं। इस वाले कंपार्टमेंट को भी आप देख सकते हैं, काफी बड़ा कंपार्टमेंट है, मतलब बड़ी चीजें और मोटी चीजें भी इसके अंदर रखी जा सकती है। सो गाइस ये देखो, मैं आपको इसके अंदर कुछ सामान रख के दिखाता हूं। यहां पर इस डिजाइन की वजह से बहुत ही ज्यादा स्पेस है। ये देखो, अगर आप इतनी मोटी चीज भी इसके अंदर रखना चाहें तो ये देखो आराम से रख सकते हैं। ये देखो, है ना, बहुत ही स्मूथली रख सकते हैं। और गाइस इससे भी मोटी चीज रखना चाहें, जैसे कि ये है, देखो इसका साइज देखो कितना बड़ा है। अगर इसको रखेंगे तो गाइस ये देखो, ये भी आराम से इसके अंदर आ जाएगा। गाइस ये नहीं आ पा रहा है, यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो, ये देखो गाइस geometry box आराम से बंद हो गया है, है ना। तो बहुत ही बड़े साइज वाला geometry box है क्योंकि इसके अंदर सामान काफी ज्यादा आ सकता है। और गाइस ये देखो, यहाँ पर इसके ऊपर टेबल वगैरह भी लिखी हुई है। देखो वन की टेबल है, two three four five six seven eight nine तक यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। सो गाइस काफी ज्यादा अमेजिंग है। इसको साइड में रख लेते हैं गाइस। आपको इसमें से कौन सा geometry box पसंद आ रहा है गाइस कमेंट में जरूर बताना। इस बार गाइस मैं आपको दिखाने वाला हूं Dorem0n वाला geometry box. ये देखो, है ना, कुछ इस तरह का ही दिखाई देता है। और गाइस मैं आपको इसका प्राइस बताना भूल गया, इसका प्राइस है गाइस वन ट्वेंटी रुपीज, है ना। मैं आपको हर किसी का प्राइस बता दूंगा। इसका प्राइस है वन ट्वेंटी रुपीज। और जो मेरे हाथ में है ये देखिए, इसका प्राइस है वन ट्वेंटी रुपीज गाइस, है ना। Dorem0n वाला geometry box है और ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, बहुत ही ब्यूटीफुल है गाइस। अब मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूं। ये देखो यहां पर गाइस काफी सारी चीजें है। सबसे पहले यहां पर एक बटन है, इसको दबाएंगे तो गाइस ये देखो यहां से कंपार्टमेंट ऑन होता है, जहां से हम pencil को शार्प कर सकते हैं। देखो यहां पर इसके अंदर sharpener लगे हुए हैं और उसको सिंपली ऐसे बंद भी कर सकते हैं। ये देखो, और यहां पर एक और अमेजिंग चीज है, ये देखो यहाँ पर एक लाइट, देखो यहाँ से हमें इसका बटन ऑन करना पड़ेगा। और गाइज ये देखो कितनी ज्यादा रोशनी है इसके अंदर, ये देखो गाइज, है ना। सो गाइज हमारे पास इसके अंदर एक लाइट भी है और लाइट को ऑफ कर लेते हैं, ये देखो। और geometry box का दूसरा पार्ट भी खोल के देखते हैं, ये देखो गाइज यहाँ से भी ये बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगती है देखने में। और यहाँ पर इसके अंदर वन से नाइन तक टेबल लिखे हुए हैं जो कि यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, है ना। बहुत ही अमेजिंग है गाइज ये। और गाइज इसके अंदर मतलब ज्यादा सामान तो नहीं आएगा, बट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से छोटी मोटी चीजें जो ज्यादा मोटी ना हो उनको रख सकते हैं, ये देखो गाइज। और इसको बंद भी इजिली कर सकते हैं, है ना। मैं कुछ geometry box में आपको सामान रख के दिखाने वाला हूं, क्योंकि कुछ geometry box ऐसे होते हैं जिनके अंदर pencil, स्केल, eraser, sharpener के अलावा जो थोड़ी मोटी हैवी चीज होती है वो नहीं आ पाती हैं। सो गाइस ये Dorem0n वाले geometry box को भी साइड रख लेते हैं। और इस बार मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए, आपने ऐसा geometry box शायद ही देखा होगा। ये देखो, ये मेटल वाला geometry box है। और गाइस ये देखो, यहां से हम इसे ऐसे पकड़ के लटका भी सकते हैं। ये देखो कितना अमेजिंग लग रहा है गाइस, है ना, बहुत ही ब्यूटीफुल है। और यहाँ पे लिखा है हैप्पी ट्रैवल। और सबसे ज्यादा अमेजिंग बात है जो इसका डिजाइन है वो बस शेप में है। ये देखो, ये स्कूल बस से ऐसा लग रहा है। और यहाँ पे जो इसके व्हील्स हैं ये घूमते भी हैं। ये देखो गाइस, है ना, कितनी ज्यादा अमेजिंग बात। ये आप देख सकते हैं इसको सभी जगह से चारों व्हील्स अच्छे तरीके से घूमते हैं। ये देखो, तो गाइस बहुत ही अमेजिंग है। और ये ब्रीफ केस के वाले डिजाइन में मतलब हम इसको ऐसे पकड़ सकते हैं। तो अब मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ से इसके लॉक लगा हुआ है, ये लॉक को मैंने किया ओपन। और गाइस ये देखो इसके अंदर कुछ इस तरह के कंपार्टमेंट बने हुए हैं। वाओ, ये देखो यहाँ पे टेबल लिखी हुई है, यहाँ पे हैप्पी लिखा हुआ है। एक कंपार्टमेंट ये है, एक कंपार्टमेंट ये है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी ज्यादा सामान आ सकता है। ये देखो गाइस कुछ इस तरह से काफी सामान इसके अंदर आ सकता है। ये देखो मैं आपको कुछ बड़ा रख के दिखाता हूँ। देखो मैंने pencil इसके अंदर रख दी है और गाइस आप देख सकते हैं pencil बहुत ही इजीली इसके अंदर आ गई है। और नीचे भी बहुत ही बड़ा कंपार्टमेंट है, इसके अंदर भी गाइस आप काफी बड़े साइज का सामान रख सकते हैं। जैसे कि ये देखो, ये मैंने इसके अंदर रख दिया। और गाइस ये देखो geometry box इजीली बंद भी हो गया है ना। और ओपन होने के बाद गाइस आप देख सकते हैं काफी ज्यादा सामान इसके अंदर आ सकता है। geometry box की आप मोटाई भी देख सकते हैं, काफी ज्यादा मोटी है। इसका प्राइस है गाइस वन फिफ्टी रुपीज इसके लुक की वजह से, क्योंकि इसका डिजाइन जो बहुत ही रेयर आपको देखने को मिलेगा। सो गाइस मजा आ गया। मेटल वाला geometry box है वन फिफ्टी रुपीज में। इसको भी गाइस साइड में रख लेते हैं। इस बार गाइस मैं आपको दिखाने वाला हूं, ये देखिए कुछ इस तरह का आयरन मैन वाला geometry box. और गाइस ये थोड़ा सा थ्री डी geometry box है, ये देखो, है ना, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं है, ये हल्का हल्का मूव होता है। और गाइस ये देखो यहाँ पे लिखा है Marvel the invincible Iron Man. और गाइस ये प्लास्टिक geometry box है, इसका डिजाइन आप देख सकते हैं। इसको गाइस करते हैं ओपन। और गाइस ये देखो यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग इसके अंदर दो दो कंपार्टमेंट बने हुए हैं। ये देखो इसके अंदर कुछ सामान भी रखा हुआ है, जैसे कि ये देखो Avengers वाला स्केल है, है ना, इसके ऊपर काफी कुछ बना हुआ है। जैसे कि देखो कैप्टन अमेरिका है, आयरन मैन है, हल्क है। और यहाँ से आप देख सकते हैं रेड कलर का है। और यहाँ पे एक स्टिकर है जिसके ऊपर हम कुछ लिख सकते हैं। ये देखो कुछ इस तरह का, यहाँ पे छोटी सी eraser है और एक बहुत ही कूल सी दिखने वाली pencil है जिसको हम यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं। ये देखो ये देखो मैं आपको pencil इसके अंदर सेट करके दिखाता हूँ। ये देखो pencil को मैंने कर दिया है सेट, और गाइस pencil इतनी हैवी तरीके से सेट हुई है कि गिरेगी नहीं, ये देखो, है ना। तो काफी अमेजिंग है ये। और गाइस ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। इसके कंपार्टमेंट पे आप गाइस काफी मोटा सामान भी रख सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, ये गाइस रखने की कोशिश करते हैं। ये देखो हमारे पास ये छोटी सी गन है, इसको pencil को पहले नीचे रख लेते हैं। ये गन है और गाइस इसको बंद करने की कोशिश करते हैं। ये देखो ये गाइस आराम से बंद हो गई है, ये देखो, है ना। अगर आप देख पा रहे हैं, मतलब वाले आप गन का साइज देखो, काफी मोटी गन है और उसके बावजूद भी ये geometry box बंद हो जा रहा है। तो काफी अमेजिंग इसके अंदर साइज भी है गाइज, और बहुत ज्यादा सामान इसके अंदर आ सकता है। तो गाइज इसका प्राइस है वन ट्वेंटी रुपीज। इसको भी साइड में रख लेते हैं। और इस बार मैं आपको दिखाता हूं मैक्सिमम कंपार्टमेंट वाला geometry box. ये देखो यहां पर स्पंज बॉब स्क्वायर पैंट्स बना हुआ है। अगर आपने कार्टून देखा है तो आपको पता होगा इसके बारे में। बहुत ही अमेजिंग है, टू फिफ्टी रुपीज इसका प्राइस है। अब इतना ज्यादा प्राइस क्यों है ये भी मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो यहां पर कुछ बटन्स बने हुए हैं, मैं आपको बटन्स दबा के दिखाता हूं। ये देखो भाई एक कंपार्टमेंट यहां से खुलता है, और ये देखो एक कंपार्टमेंट यहां से खुलता है, एक कंपार्टमेंट यहां से खुलता है और एक कंपार्टमेंट यहां से खुलता है। और बहुत ही ज्यादा इसके अंदर स्पेस है। देखो यहां पर sharpener लगा हुआ है, जब हम pencil को शार्प करेंगे तो जो भी कचरा होगा वो अंदर ही रहेगा, बाहर नहीं आएगा। तो गाइज इसको बंद करते हैं पहले। और गाइज ये देखो यहां पर आप काफी सारी चीजें रख सकते हैं, जैसे कि आप यहां पर कॉइन रख सकते हैं कुछ इस तरह से। ये देखो काफी ज्यादा कॉइन्स इसके अंदर आ जाएंगे, है ना। तो गाइज इसको दोबारा से ओपन करते हैं। ये देखो काफी ज्यादा कॉइन्स इसके अंदर आ जाएंगे। तो मैंने कॉइन्स को निकाल लिया बाहर। और कुछ बड़े साइज का भी रखना चाहें, जैसे कि देखो बड़े साइज की eraser है, अगर आप इसको भी रखना चाहें तो ये भी आराम से इसके अंदर आ जाएगी। सो गाइज eraser को भी निकाल लेते हैं बाहर। और ये दूसरे वाले कंपार्टमेंट भी काफी ज्यादा सामान आ जाएगा। इसको गाइज ऐसे बंद करते हैं, देखो यहां से इसको ऐसे बंद करते हैं, इसको ऐसे बंद करते हैं और इसको ऐसे बंद करते हैं। और अब मैं इसको दूसरे साइड से खोल के दिखाता हूं। ये देखो यहां पर भी इसके अंदर बहुत ही ज्यादा स्पेस है। और यहां पे आप देख सकते हैं इसके अंदर स्टिकर है, class schedule Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday तक आप इसके अंदर लिख सकते हैं, है ना। और गाइस ये कुछ ऐसा दिखाई देता है ओपन होने के बाद। और यहां पर इसके अंदर एक हिडन कंपार्टमेंट भी है, ये देखो इसको ओपन करेंगे तो गाइस यहां पर भी आप अपने पैसे वगैरह रख सकते हैं। अगर आपके पास दस बीस रुपए पचास रुपए सौ रुपए का नोट है तो वो भी आप यहाँ पे रख सकते हैं, जो कि हाइड हो जाएगा। और यहाँ पे गाइस कलर वगैरह लगाने के लिए, pencil वगैरह लगाने के लिए छोटा सा एक यहाँ पे रैक लगा रखा है। तो मैं आपको इसके अंदर कुछ पेन pencil लगा के दिखाता हूँ। ये देखो गाइस ये पेन इसके अंदर आ गया है, देखो कितनी स्मूथली आ गया है। और दूसरी पेन सॉरी pencil लगाई ये दोनों ही, ये देखो ये मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और गाइज आप देख सकते हैं दोनों ही pencil इसके अंदर आराम से आ गई है। इसको गाइज मैं थोड़ा सा रॉन्ग डाल दिया, ये देखो, है ना। और गाइज अब देखो pencil गिरेंगी नहीं, है ना, कितनी ज्यादा अमेजिंग बात। तो इसके अंदर पेंसिल्स रखने का बहुत ही अमेजिंग स्पेस है। और इसको देखो यहाँ पे भी एक कंपार्टमेंट बना हुआ है, इसके अंदर गाइज हम कलर्स वगैरह रख सकते हैं, जो कि ड्राइंग वगैरह के कलर्स होते हैं, क्योंकि इसका साइज थोड़ा छोटा है, इतने बड़े साइज का है, है ना। और इस वाले बटन को भी दबा के देखते हैं गाइज, ये देखो इस वाले बटन को दबा के देखते हैं, ये देखो यहाँ से एक और कंपार्टमेंट खुलता है जिसके अंदर काफी सारी चीजें आ सकती हैं। देखते हैं गाइज क्या आ सकता है। ये देखो गाइज बहुत ही बड़े साइज की pencil इसके अंदर आराम से आ जाएगी। ये देखो गाइज दो दो pencil मैंने रख दिया और गाइज ये बंद भी हो गया है। ये देखो गाइज, है ना। तो गाइज इसको दोबारा ओपन कर लेते हैं। ये देखो इसको मैंने ओपन कर लिया है और गाइज pencil इसके अंदर कहीं अटक गई है। ये देखो पेंसिल्स मैंने निकाल ली है बाहर। और गाइज ये बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही बड़े साइज का टू फिफ्टी रुपीज का geometry box है। यहां से ओपन करते हैं गाइज, ये देखो यहां पर भी कंपार्टमेंट है, यहां पर भी कंपार्टमेंट है। बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है गाइज। और गाइज इसी वजह से इसका प्राइस इतना ज्यादा है। आप में से किसने इस तरह के geometry box यूज किए हैं कमेंट में जरूर बताना, और उसका प्राइस कितना था ये भी जरूर बताना। ये देख रहा हूं यहाँ पे नेम और क्लास भी हम लिख सकते हैं। और गाइज इसके अंदर कुछ और तो हिडन नहीं है, बस इतना ही था जितना मैंने आपको दिखाया। ये देखो गाइज, ये देखो गाइज, ये देखो चार चार कंपार्टमेंट बने हुए हैं बहुत ही अमेजिंग से। सो गाइज ये बटन यहाँ से थोड़ा सा अटक जाता है, इसको बटन को मुझे सही करना पड़ता है बार बार। ये देखो तो गाइज बहुत ही अमेजिंग है, इसको भी साइड में रख लेते हैं। इस बार गाइज मैं आपको कुछ अमेजिंग दिखाता हूं। ये देखो इस बार मेरे हाथ में बहुत ही यूनिक सी चीज, ये आपने शायद ही कभी देखी होगी। इसको मैं पहले भी दिखा चुका हूं किसी और वीडियो में, बट मैं आपको दोबारा से दिखाने वाला हूं। ये देखो मेरे पास है गाइज ट्रेन इंजन शेप में geometry box. ये देखो यहाँ पे लिखा है एक्सप्रेस लाइन, है ना। और गाइज ये देखो ये इसके व्हील्स हैं, ये घूमते हैं कुछ इस तरह से, है ना। छह व्हील्स लगे हुए हैं, देखो one two three four five six. और इसका प्राइस है गाइज वन एट्टी रुपीज इसके डिजाइन की वजह से। तो गाइज मैं इसको ओपन करके दिखाता हूं आपको। देखो यहाँ पे लिखा है welcome express line, यहाँ पे एक कैट बनी हुई है। और गाइज ये देखो इसका एक कंपार्टमेंट खोला तो गाइज ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। और इस कंपार्टमेंट में बहुत ज्यादा स्पेस है, क्योंकि गाइज इतनी मोटी चीज भी इसके अंदर आराम से रखी जा सकती है। देखो है ना, ये आप देख सकते हैं इसका साइज कितना ज्यादा है, बट ये हम आराम से इसके अंदर रख सकते हैं। मैं आपको कुछ चीज सेट करके दिखाता हूं इसके अंदर। ये देखो गाइज कुछ ऐसी ऐसी चीजें इसके अंदर आराम से आ जाएंगी और बहुत स्पेस बचा हुआ है गाइस, बहुत ज्यादा। ये देखो क्योंकि यहां पर भी इसकी गहराई है और यहां पर भी इसकी गहराई है। सो गाइस आप देख सकते हैं geometry box में बहुत ज्यादा स्पेस है। इसको गाइस यहां से बंद करते हैं। और गाइस ये देखो यहां से एक और कंपार्टमेंट है जो कि बहुत ही ज्यादा बड़े साइज का है। इसके अंदर गाइस काफी बड़ी बड़ी चीज आ सकती है, जैसे कि ये देखो, ये देखो गाइस। और इसके बाद भी ये geometry box आराम से बंद हो जाएगा। ये देखो बंद हो गया है और आप देख सकते हैं कितना सारा सामान मैंने इसके अंदर रख दिया है। सो गाइज इसको भी निकाल लेते हैं बाहर। और गाइज अब इसके अंदर एक और अमेजिंग चीज है, वो ये है कि गाइज इसके अंदर यहां पर एक sharpener का कंपार्टमेंट है, जो कि मैं आपको दिखाता हूं कैसे ओपन होता है। देखो मैंने इसको ओपन किया, इसके आगे के टायर्स बाहर आ गए। और गाइज ये देखो यहाँ पे sharpener इसके अंदर लगा हुआ है। यहां से हम pencil डालेंगे तो pencil को हम ऐसे शार्प कर सकते हैं। और गाइज ये देखो ये इसके अंदर यहाँ पे sharpener लगा हुआ है। अब मैं आपको इसे बंद करके दिखाता हूं। ये देखो ये गाइस बंद होगा, कैसे होगा ये देख लेते हैं। ये गाइस I think ऐसे ही बंद होगा। ये देखो गाइस ये बंद हो गया है। अब आप इसका डिजाइन देखो, ट्रेन इंजन जैसा इसका डिजाइन है। वाह, अगर आपने इस तरह की बहुत ही अमेजिंग डिजाइन वाला geometry box का भी यूज किया है तो कमेंट में जरूर बताना, जिसके अंदर ज्यादा कंपार्टमेंट बने हुए, sharpener लगा हुआ और डिजाइन बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो। सो गाइस इसको भी साइड में रख लेते हैं। और हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे geometry box रखे हुए हैं, तो मैं आपको इस बार ये वाला दिखाता हूं। इसका प्राइस है गाइस टू हंड्रेड रुपीज। ये फ्रोजन कार्टून वाला geometry box है। ये देखो यहाँ पे इसके अंदर कुछ pencil वाले रैक लगे हुए हैं, इसके अंदर pencil पेन वगैरह रख सकते हैं, है ना। बहुत ही अमेजिंग है गाइज, जिसकी वजह से pencil पेन वगैरह इधर उधर भागते नहीं और गिरते नहीं हैं। तो इसको बंद करते हैं। और यहाँ पर कुछ बटन्स बने हुए हैं, ये मैं आपको दबा के दिखाता हूँ। ये देखो, ये बटन मैंने दबाया तो एक कंपार्टमेंट यहाँ से खुला है, और गाइज देखो एक यहाँ से खुला है, और गाइज एक यहाँ से खुला है, और एक यहाँ से खुला है। ये देखो इसके अंदर भी काफी सारे कंपार्टमेंट हैं, है ना। और गाइज इसके अंदर भी काफी ज्यादा चीजें आ सकती हैं, जैसे कि मैं आपको कुछ चीज रख के दिखाता हूँ। ये देखो ये eraser है, है ना, बड़े साइज की eraser है। इसको यहाँ पे रखेंगे तो आराम से बंद हो जाएगा। और ये देखो, है ना, तो काफी ज्यादा स्पेस है इसके अंदर। और गाइज इनको बंद कर लेते हैं, ये देखो, और इसको गाइज यहां से ओपन कर लेते हैं, जैसे कि आपको मैंने दिखाई दिया। और दूसरी साइड से भी इसके अंदर स्पेस है, ये देखो यहां पर नेम एंड क्लास आप लिख सकते हैं। और गाइज यहां पर टेबल भी लिखी हुई है वन से नाइन तक, आप देख ही सकते हैं, काफी अमेजिंग। और इससे पहले जो कंपार्टमेंट वाला geometry box था, इन दोनों का साइज आप कंपेयर कर सकते हैं। ये देखो ये वाला इसके कंपैरिजन में काफी ज्यादा छोटा, इतना ज्यादा डिफरेंस है इसके साइज में, ये देखो, है ना, इसलिए इसका प्राइस कम है और इसका प्राइस बहुत ज्यादा है। और आप देख सकते हैं दोनों बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लग रहे हैं अपने डिजाइन की वजह से, और इनके अंदर ज्यादा कंपार्टमेंट है, ये भी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग बात है, ज्यादा स्पेस आ सकता है। और गाइज ये देखो यहां पर हमारे पास एक geometry box टाइप का एक पाउच जो कि कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है, Spiderman वाले डिजाइन के साथ आता है गाइस। ये देखो ओएमजी यहां पे लिखा हुआ है, यहां पे लिखा है Spiderman, ये देखो स्पाइडर सेंसेस यहां पे लिखा है। तो गाइस मैं आपको इसे दिखाता हूं, ये देखो ये कुछ इस तरह की पैकिंग के अंदर आता है। यहां से मुझे इसे निकालना पड़ेगा और गाइस थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। ये देखो गाइस यहां से मैंने इसे ओपन कर लिया है, इसको साइड में रखते हैं। और गाइस ये देखो एक प्रीमियम geometry box, या फिर हम कह सकते हैं एक पाउच हमारे हाथ में आ चुका है। और गाइस अब आप इसका डिजाइन देखो, ये गाइस लेदर टाइप की क्वालिटी है जो कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग इसकी क्वालिटी है। और ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, इसको यहां से ओपन करके देखते हैं गाइस। इसका प्राइस है गाइस टू हंड्रेड रुपीज। ये देखो मैंने इसको ओपन कर लिया है। और गाइस ये देखो इसके अंदर बहुत ज्यादा स्पेस है, ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी ज्यादा स्पेस है। और यहाँ पे हम कुछ चीजें अटका भी सकते हैं, जैसे कि पेन pencil वगैरह। और गाइस यहाँ पे देखो और एक स्पेस बना हुआ है जो कि आप देख ही सकते हैं। इसके गाइस यहाँ से हम चैन बंद कर लेंगे तो ये ऐसे बंद हो जाएगा। और इसके अंदर इतना ज्यादा स्पेस है कि गाइस आप बहुत सारी चीजें इसके अंदर रख सकते हैं। जैसे कि मैंने ये एक चीज रख ली, ये रख लिया, ये रख लिया, और गाइस और भी चीजें मैं आपको रख के दिखाता हूँ। ये देखो बहुत सारी चीजें आप इसके अंदर रख सकते हैं और उसके बाद भी ये आराम से बंद हो जाएगा। ये देखो गाइस मैंने कितनी मोटी मोटी चीजें इसके अंदर रखी हैं। और गाइस ये देखो आराम से ये बंद हो गया, इसके अंदर स्पेस बहुत ही ज्यादा है। और जो चीजें मैंने रखी हैं वो देखो गाइस कितनी ज्यादा हैवी हैवी चीजें हैं।
मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो भाई geometry box यहाँ से ओपन नहीं हो पा रहा है, इसकी चैन थोड़ी सी अटक गई है। ये देखो भाई, है ना, कितनी बड़े साइज की चीजें मैंने इसके अंदर रखी है। देखो फिडजेट स्पिनर है, ये देखो इरेजर्स का बॉक्स है, और गाइस देखो ये टॉर्च है, और ये कुछ इस तरह की चीजें है, है ना, कितने बड़े साइज का सामान इसके अंदर आ जाता है। और गाइस ये अपने प्राइस रेंज में बहुत ही ज्यादा अमेजिंग चीज है, क्योंकि इसका प्राइस तो है ही ज्यादा, लेकिन जो इसके स्पेस है वो काफी ज्यादा अमेजिंग है, इसका डिजाइन काफी ज्यादा अमेजिंग है। ये देखो गाइस, मैंने इसे बंद कर लिया। अब आप इसका साइज देख सकते हैं, नॉर्मल geometry box से इसका बहुत ही बड़ा साइज है। ये देखो गाइस, है ना। तो गाइज इसको रख लेते हैं यहाँ पर। और गाइज इस बार मेरे पास एक और Spiderman वाला geometry box है। ये देखो यहाँ पे लिखा है स्पाइडर हीरो, Spiderman बना है, हल्क बना हुआ है। और गाइज ये देखो पीछे भी सेम टू सेम डिजाइन है। और इसको करते हैं ओपन। ये देखो गाइज मैंने इसको किया ओपन। गाइज ये देखो इसके अंदर भी लाइट है। ये देखो गाइज वन ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है। लाइट मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखो इसकी रोशनी बहुत ही ज्यादा है, अंधेरे में अगर आप देखेंगे ना तो इसकी रोशनी काफी ज्यादा है। ये देखो गाइज, है ना। तो इसकी लाइट को कर लेते हैं ऑफ, इसको गाइज वापस नीचे कर लेते हैं। और गाइज देखो यहाँ पे बटन दबाते हैं गाइज, ये देखो कंपार्टमेंट खुलता है, यहाँ पे sharpener लगे हुए हैं। और गाइज sharpener का कचरा निकालने के लिए हम इसको यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ये देखो, है ना, बहुत ही अमेजिंग। और गाइज यहाँ से इसको दोबारा बंद कर लेते हैं। इसके अंदर आप स्पेस देख सकते हैं, काफी अच्छा खासा स्पेस है। और पीछे से भी आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत ही अमेजिंग स्पेस है। सो गाइज मजा आ गया। ये geometry box one twenty rupees का है। इसका डिजाइन भी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। इसके अंदर sharpener लगे हैं और यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग सी, बहुत ही अच्छी रोशनी वाली लाइट लगी हुई है। सो गाइज अगर आपको ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पे रख लेते हैं। और गाइज इस बार हमारे पास है यहाँ पर एक और geometry box जो कि एक ट्रक की शेप में है। देखो यहाँ पे लिखा है ट्रक टॉय, है ना, यहाँ पे भी ट्रक टॉय लिखा हुआ है। ये देखो सिक्स पावर मैक्स लिखा हुआ है इसके अंदर। और गाइज इसके जो व्हील्स हैं वो घूमते नहीं है, बट ये डिजाइन है, मेटालिक geometry box है गाइज। यहाँ पे देखो मिरर लगा हुआ है जिसकी वजह से हम इसके अंदर का सामान आराम से देख सकते हैं। और गाइज इसका प्राइस है वन फिफ्टी रुपीज। तो इसको ओपन करते हैं। ये देखो गाइज इसके अंदर काफी सारी चीजें हमें दिखाई देती हैं, जैसे कि यहाँ पर एक eraser है, यहाँ पे एक sharpener है, यहाँ पे एक मार्कर है गाइज। ये, ये छोटा सा मार्कर है, मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह का है गाइज ये। ये देखो इसको मैंने कर लिया ओपन। और गाइज मैं अपने हाथ पे इसको चला के दिखाता हूँ। ये देखो ये ब्लैक कलर का मार्कर टाइप का या फिर पेन टाइप का हम इसे कह सकते हैं कुछ है। और गाइज इसके अंदर और भी चीजें हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पर एक pencil है और यहाँ पर एक गाइज कुछ इस तरह का स्केल है। ये देखो गाइज स्केल भी आप देख सकते हैं, काफी अमेजिंग डिजाइन वाला है। ये देखो काफी यूनिक सा स्केल है। इसको गाइज मैंने यहाँ से कर लिया है बंद और बाकी सारा सामान भी इसके अंदर वापस रख देते हैं। ये देखो ये sharpener मैंने इसके अंदर लगा दिया, eraser इसके अंदर लगा दी। और गाइज इसके नीचे एक और कंपार्टमेंट है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो गाइज, और नीचे वाले कंपार्टमेंट में बहुत ही ज्यादा स्पेस है, तो इसको दोबारा से कर लेते हैं बंद। और गाइज आप देख सकते हैं इसका डिजाइन वगैरह कितना ज्यादा अमेजिंग है।
ये देखो गाइस, मेटल वाला geometry box है, है ना। डिजाइन बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है, बच्चों को बहुत ही ज्यादा पसंद आती है ऐसी चीजें। और गाइस एक और Dorem0n वाला हमारे पास यहाँ geometry box है। ये देखो इसके अंदर यहाँ पे pencil वगैरह हम होल्ड कर सकते हैं, pencil होल्डर हम इसे कह सकते हैं। और गाइस देखो यहाँ पर sharpener इसके अंदर लगा हुआ है। ये देखो गाइस दो दो sharpener लगे हुए हैं, इसको मैं बंद कर लेता हूँ। और गाइस ये बहुत ही अमेजिंग geometry box है, देखो है ना। इसके अंदर यहाँ पे टेबल वगैरह लिखी हुई है, इसका डिजाइन आप देख सकते हैं। हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है, तो इसको भी साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक और स्पेस जर्नी वाला geometry box है। देखो यहाँ पे रॉकेट बना हुआ है, यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं स्पेसशिप बना हुआ है, यहाँ पे एक देखो प्लेनेट बना हुआ है। और गाइज ये देखो जब हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक प्यारा सा छोटा सा sharpener है और एक बहुत ही अमेजिंग सी eraser है, ये आप देख सकते हैं। दो दो pencil लगी हुई है। और गाइज ये देखो यहाँ पे एक बहुत ही अमेजिंग सा स्केल भी लगा हुआ है। और इसको मैंने ओपन किया तो गाइज आप देख सकते हैं वन ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस है। बहुत ही अमेजिंग geometry box है। और यहाँ से जो मिरर लगा हुआ है इसकी वजह से इसका लुक बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो जाता है। देखो इसके अंदर जो भी सामान रखा है हम देख सकते हैं। ये गाइस मेटल वाला geometry box है, इसको भी गाइस साइड में रखते हैं। और बहुत सारे geometry box यहाँ पर बचे हैं। अब मैं आपको कुछ यूनिक चीज दिखाता हूं। ये देखो आपने ऐसी चीज नहीं देखी होगी जो कि geometry box है और एक बस भी है। ये देखो ये बस वाला इसका डिजाइन है और आप देख सकते हैं हेलो मरमेड यहाँ पे लिखा हुआ है। इसको गाइस यहां से ओपन करेंगे तो गाइस ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये देखो कितना ज्यादा अमेजिंग है। एक कंपार्टमेंट यहाँ पे बना हुआ है, एक यहाँ पे बना हुआ है। इसको बंद करेंगे तो गाइस ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये देखो है ना कितना ज्यादा अमेजिंग। और दूसरे कंपार्टमेंट में भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा अमेजिंग डिजाइन इसके अंदर बना हुआ है और स्पेस बहुत ही ज्यादा है। ये देखो अब गाइस ये देखो इसके नीचे व्हील्स लगे हुए हैं जो कि घूमते हैं। ये geometry box अच्छे तरीके से वर्क करता है। देखो ये मैंने इसके ये धागे को खींचा, ये देखो मैंने इसे खींचा और गाइस ये देखो इसके व्हील्स चलते हैं। ये geometry box एक बस की तरह प्लेन फर्श पर भाग सकता है। ये देखो यहां पर भी व्हील्स लगे हुए हैं। ये देखो भाई कितना अमेजिंग लग रहा है, है ना। और इसका जो डिजाइन है वो तो सच में काबिले तारीफ है। और गाइस ये लिटिल मरमेड वाला geometry box है, काफी अमेजिंग है। वन थर्टी रुपीज इसका प्राइस है, इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक और geometry box है, यहाँ पे लिखा T I T mouse, tit mouse ऐसे कुछ लिखा है guys, the bird flapped slowly off ऐसा कुछ लिखा हुआ है। इसका डिजाइन आप देख सकते हैं, मेटल वाली है गाइस geometry box. और गाइस इसको ओपन करने के बाद आप देखना गाइस, ये देखो गाइस, वाओ, इसके अंदर कितने सारे कंपार्टमेंट बने हैं। देखो एक ये है, एक ये है और एक ये है। और इसका साइड से आप डिजाइन देखो कितनी ज्यादा अमेजिंग है, है ना। इसके अंदर भी काफी ज्यादा सामान आ सकता है। ये देखो गाइस मैं इसे बंद करता हूं और बंद होने के बाद गाइस ये कुछ इस तरह से ऑफ हो जाती है। और गाइस ये देखो ओपन करेंगे तो गाइस ये देखो, वाओ, कितना ज्यादा अमेजिंग डिजाइन है। अगर आपको इस ज्योमेट्री का डिजाइन पसंद आया तो कमेंट में जरूर बताना, बहुत ही अमेजिंग है गाइस ये भी। ये देखो है ना मेटल वाला geometry box, इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक और geometry box है। सबसे अमेजिंग बात इसकी मैं आपको दिखाता हूं, पहले इसको ओपन करते हैं। ये देखो इसके अंदर यहां पर कैलकुलेटर लगा हुआ है जो कि वर्किंग कंडीशन में है। देखो मैं आपको चला के दिखाता हूं। ये मैंने कैलकुलेटर को ऑन किया, देखो जीरो आ गया। अब मैं इसको एट मल्टीप्लाई फाइव करके दिखाता हूँ। देखो एट मल्टीप्लाई फाइव मैंने टू कर दिया है, सॉरी गलती से। देखो eight into two is equal क्या होगा गाइज, ये देखो सिक्सटीन, आप देख ही सकते हैं। और गाइस इसका geometry box में जो कैलकुलेटर लगा अच्छे तरीके से वर्क करता है, ये देखो। और ज्यादा अमेजिंग बात यह देखो यहाँ पे थ्री डी Dorem0n बना हुआ है, ये देखो, है ना, अगर आप देख पा रहे हैं तो थ्री डी Dorem0n बना हुआ है। और हम इस geometry box को मूव करके इधर भी ला सकते हैं, ये देखो, वाओ, है ना, जो कि बहुत ही अमेजिंग चीज है। ये देखो वापिस से हम इसको घुमा सकते हैं कुछ इस तरह से, और अंदर ला सकते हैं और बाहर ला सकते हैं। ये देखो भाई, अब ये geometry box में जो कैलकुलेटर है वो ऊपर आ गया है, है ना। हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है। और गाइज आप देख सकते हैं दो दो कंपार्टमेंट यहाँ पे बने हुए हैं जो कि कुछ ऐसे से खुलते हैं, एक इस साइड से खुलता है, एक इस साइड से खुलता है। और ऊपर इसके ऊपर Avengers की टीम बनी हुई है, देखो हल्क है, कैप्टन अमेरिका, आयरन मैन है और थॉर है। ये देखो गाइज, है ना। कैलकुलेटर वाली geometry box आपने शायद देखी होगी, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है ये। इसको भी गाइस साइड में रखते हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक एट्टी रुपीज वाली लिटिल मरमेड geometry box है। इसका साइज छोटा है बट इसके, ओ सॉरी, यूनिकॉर्न वाला geometry box है, सॉरी मैंने लिटिल मरमेड बोल दिया। और आप देख सकते हैं इसके अंदर कैलकुलेटर यहाँ पे लगा हुआ है जो कि गाइस आगे से पीछे चला जाएगा। ये देखो यहाँ से मुझे थोड़ी पावर लगानी पड़ेगी। और गाइस ये थोड़ा सा खुल गया गलती से, मैंने ज्यादा ही पावर लगा दिया, मुझे इसको दोबारा से यहाँ से बंद करना पड़ेगा कुछ इस तरह से। ये देखो, और इसका एक और पार्ट बाहर आ गया जो कि मैं इसके अंदर वापस सेट कर लूंगा। आप देख सकते हैं ये गाइस कुछ इस तरह का यूनिकॉर्न वाला geometry box है। इसका प्राइस है एट्टी रुपीज। ये देखो यहाँ से इसका पार्ट निकल गया और यहाँ से इसके अंदर दो दो कंपार्टमेंट बने हुए हैं। और गाइस लास्ट के दो geometry box बचे हैं, इनको भी मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो गाइस एक और कार शेप में geometry box है जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से डॉल बनी हुई है। I think ये Princess बारबी डॉल है शायद, है ना। कुछ इस तरह का कार शेप में इसका डिजाइन है। और देखो इसके अंदर एक और जादुई चीज है, ये देखो मैंने इसको किया ओपन। और गाइस इसके अंदर एक और छोटा सा क्यूट सा geometry box है, ये देखो, है ना, कितना ज्यादा अमेजिंग लग रहा है, वाओ। और इसके अंदर यहाँ पे एक और कंपार्टमेंट है, इसका डिजाइन आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग है। छोटा सा geometry box भी है इसके अंदर, और कार की जो इसकी शेप है वो इसको बहुत ही ज्यादा अमेजिंग बनाती है। इसका प्राइस भी गाइस हंड्रेड रुपीज है। इसको गाइस साइड में रखते हैं। और ये लास्ट geometry box आप देख सकते हैं मेरे हाथ में हेलो किटी वाला geometry box है। देखो ये कोई कार्टून है हेलो किटी नाम से, उसी के नाम पर ये बनाया गया। और गाइस आप देख सकते हैं ये भी एक ट्रक या बस शेप में आप देख सकते हैं। इसको गाइस मैं ओपन करता हूं, ये देखो इसको मैंने किया ओपन। और गाइस इसके अंदर ये देखो कितना प्यारा सा sharpener है, हेलो किटी वाली eraser है, ये देखो गाइस, है ना। और एक मार्कर विद ब्रश है, मार्कर के आगे यहाँ पे ब्रश लगा हुआ है। और गाइस ये देखो एक pencil है, और यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग सा स्केल है। और गाइस स्केल को मैं बाहर नहीं निकाल पा रहा हूं। ये देखो गाइस कुछ इस तरह का हेलो किटी वाला स्केल है। देखो यहाँ पे हेलो किटी लिखा भी हुआ है। सो गाइस आप देख सकते हैं इसके अंदर भी काफी सारा सामान है जो कि बहुत ही अमेजिंग डिजाइन के साथ आता है। मैं आप दोबारा से सारा सामान इसके अंदर सेट कर देता हूं। ये देखो गाइस इस तरह का geometry box है। और गाइस इसके नीचे एक और कंपार्टमेंट बना हुआ है। मुझे geometry box को थोड़ा सा पलटना पड़ेगा क्योंकि इसका जो अंदर वाला पार्ट है वो अंदर ही चला गया है। ये देखो इसके नीचे एक और कंपार्टमेंट है, जो कि गाइस इसके अंदर ही चला गया नीचे वाला कंपार्टमेंट। कोई बात नहीं, आप देख ही सकते हैं बहुत ही अमेजिंग गाइस ये geometry box है। मैं इसका सामान इसके अंदर वापस डाल लेता हूं और ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। गाइस आप देख सकते हैं मेरे पास geometry box का खजाना है। आपको कौन सा geometry box सबसे ज्यादा पसंद आया कमेंट में जरूर बताना। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लगातार आपके लिए बनाता रहता हूं। सो गाइस मिलते हैं नई वीडियो में अमेजिंग अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye guys.